नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आप देख रहे हैं ई विद्या चैनल, चैनल नंबर नौ, और आप सभी का स्वागत करती हूँ मैं रेणु भट्ट अपने इस लाइव इंटरेक्शन में जो हम लेकर आए हैं हिंदी के नवी कक्षा के विद्यार्थियों के लिए। अपने सभी देखने वाले विद्यार्थियों को हम बता दें कि आज की इस कक्षा में हम बात करेंगे रसखान के सवैयों की। और आप सोच रहे होंगे कि ये क्या चीज़ है, और अगर आप पहली बार पढ़ रहे हैं तो आपको इस बारे में विस्तार से जानकारी देने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है हमारे विशेषज्ञ। चलिए उनसे परिचय लेते हैं। आप है डॉक्टर कंचन भारद्वाज, आप Jamia senior secondary school Jamia Millia Islamia New Delhi से हैं। मैम आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैम हिंदी की हिंदी की प्रवक्ता हैं।
नमस्कार, धन्यवाद।
और बच्चों, अगर आपके मन में कोई भी प्रश्न आ रहा हो, आप कहीं पर अटक गए हैं या फिर किसी चीज़ की व्याख्या आप नहीं समझ पा रहे हैं, तो आप बेझिझक अपने सभी प्रश्नों के साथ हमसे हमारे इस लाइव इंटरेक्शन में जुड़ सकते हैं। आप हमें कॉल कर सकते हैं, हमारा टेलीफोन नंबर है double eight double zero double four zero double five nine, या फिर आप ईमेल के माध्यम से भी हमसे जुड़ सकते हैं। हमारा ईमेल एड्रेस है D T H dot class ninth at the rate C I T dot N I C dot I N. तो हमें पूरी उम्मीद है कि आप इस सत्र का हिस्सा बनेंगे अपने सभी प्रश्नों के साथ। और जब तक मैम हमारे बच्चे हमसे जुड़ते हैं, विद्यार्थी हम आपके पास आते हैं, जैसे हमने अपने सभी देखने वालों को बताया कि हम रसखान के सवैयों पे बात करने वाले हैं, तो सबसे पहले जो शीर्षक है सवैया, हम इसके बारे में मैम आपसे जानना चाहेंगे कि ये है क्या।
बिल्कुल। अ, नमस्कार बच्चों, दर्शकों, धन्यवाद रेणु।
हम्म।
ये जो सवैया है, नाइन्थ क्लास में ये बच्चे हैं और इससे इनका परिचय पहले भी रहा है।
जी।
ये एक छंद है और आपने सुना होगा कबीर के पद, कबीर के दोहे, सूरदास के पद और तुलसी की चौपाई, तो ये सवैये हैं।
हम्म हम्म। जी।
तुलसीदास ने भी सवैये लिखे हैं। आपका परिचय क्लास सिक्स में उससे हुआ है, वन के मार्ग में जब आपने पढ़ा था, पुरते निकसी रघुबीर बधु धरि धीर दये मग में डग द्वय। तो ये वाणिक छंद है, छंद का एक प्रकार। वाणिक छंद का मतलब है कि हम इसमें वर्ण गिन सकते हैं। वर्ण का मतलब है अक्षर, वो मैं आपको अभी लिख कर गिन कर दिखाऊंगी। और जो मात्रिक छंद है वो है दोहा, उसमें हम मात्राएं गिनते हैं। मात्रा में हम वर्ण के साथ साथ जो हमने आ की, ई की, उ की मात्राएं लगाई होती हैं उनको भी गिनते हैं। तो ये वार्णिक छंद है, यहाँ हम केवल वर्ण गिनेंगे। सवैया गा सकते हैं। सवैये में एक पंक्ति में चौबीस वर्ण होते हैं और अक्सर इसमें जो है वो गुणगान होता है। तो आपको मैं, मैं लिख कर दिखाती हूँ, आप देखिए लिखा हुआ, और उसमें मात्रा गिनने की कोशिश भी कीजिए। तो ये है मानुस, अगर मैंने लिखा है तो आप देखिए ये आपके तीन अक्षर हो गए, मानुस, हौ, तो,
हम्म। हम्म।
वही,
जी।
रसखान, ये वाला पेन दीजिए, बसों,
हम्म।
ब्रज, गोकुल, गांव के ग्वारन। अब आप इसे गिनिए,
और वो तो वही रसखान।
तीन मानुस तीन हो गए, हौ चार, तो पाँच, फिर छः सात, आठ नौ दस ग्यारह, बारह तेरह, चौदह पंद्रह, सोलह सत्रह अठारह, उन्नीस बीस इक्कीस बाईस तेईस चौबीस, ठीक है।
हम्म। हम्म। सात। हाँ। चौबीस। हम्म।
तो ये हम वार्णिक छंद में मात्राएं गिन सकते हैं, इसलिए ये सवैया है।
हम्म। हम्म।
अभी आप जब पढ़ेंगे और और जब सवैया सुनेंगे और इनको बहुत लय के साथ गा सकते हैं, बोल सकते हैं, आपको लय में गाते हुए पढ़ते हुए बहुत अच्छा लगेगा।
यानी कि ये लयात्मक भी हो सकता है और इसे गिना भी जा सकता है।
जी बिल्कुल,
और मैम जैसे हम अपनी स्क्रीन पे भी देख रहे हैं, हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि कवि रसखान का अगर हम नाम लें तो इनका जो नाम है वो अपने आप में बहुत ही अद्भुत है और बहुत ही अच्छा लगता है जब हम सुनते हैं। तो इनके नाम के पीछे क्या कुछ कहानी है, इनके बारे में हम आपसे जानना चाहेंगे।
कहानी है बिल्कुल।
जी।
आप हम कह रहे हैं कि ये रसखान है और रस की खान, तो रस की खान तो कृष्ण को भी कहा जाता है और ये कृष्ण भक्त हैं और इनका दरअसल वास्तविक नाम है सैयद इब्राहिम।
हम्म। हम्म। जी। हाँ जी।
अगर हम साहित्य के इतिहासकार शिव सिंह सेंगर की किताब में देखते हैं तो वहाँ ये लिखा हुआ है कि सैयद इब्राहिम, और इनका जन्म यूपी में हरदोई के पास पिहानी माना जाता है, पंद्रह सौ अड़तालीस। देखिए जो पुराने जो भक्त कवि हैं उनको उनके बारे में सही तथ्य जानना, जो उनके उनके बारे में जिन्होंने लिखा है या उन्होंने खुद जो साहित्य लिखा है उससे जब चीज़ें मिलती हैं तो उसी से हम तय करते हैं।
हम्म। हम्म।
और फिर ये दिल्ली आए और दिल्ली आकर के जब इनके मन में भक्ति पैदा हो गई और जब ये कृष्ण भक्त हो गए तो ये वृंदावन जाकर बस गए।
हम्म।
इन्होंने गुरु विट्ठल नाथ से कृष्ण भक्त के कृष्ण जी के बारे में शिक्षा ली और ये सगुण भक्त कवि हैं। उनकी मृत्यु हुई 1628 में।
हम्म।
रचनाओं के नाम आप देख सकते हैं, प्रेम वाटिका, सुजान रसखान और रसखान रचनावली। तो ये इनके बारे में जानकारी। और एक कथा चलती है कि ये तो मुस्लिम है तो कैसे फिर ये कृष्ण भक्त कैसे हो गए और कैसे ये, ये सगुण भक्त कैसे हो गए?
जी।
देखिए, सगुण भक्त का पहले तो ये जान लीजिए कि भक्त कवि हैं और कृष्ण भक्त कवि हैं। तो सगुण भक्त हैं क्योंकि कृष्ण का तो एक रूप है, मोर पंख लगा है, बांसुरी लगी है, गाय चराते हैं, पीताम्बर पीला वस्त्र पहने हैं, खेल खेलते हैं, माखन खाते हैं, गोपियों को सताते हैं, परेशान करते हैं, गोपों के संग खेलते हैं, गेंद खेलते हैं।
हम्म। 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 जी।
तो ये बहुत ही सुंदर है। जो भी कृष्ण भक्त हैं वो सब जानते हैं कि यहाँ पर ऐसा जब बोलते हैं तो कृष्ण का एक स्वरूप होता है और हाँ, जो हमारे सामने आता है।
हाँ, जो हमारे सामने आता है।
तो ये ये सब कुछ रसखान के यहाँ भी था।
हम्म।
रसखान भी ये सब लिखते हैं और दरअसल वो वास्तव में कृष्ण भक्त थे भी और ये ये उनके तभी उनके शब्दों में, उनकी कविता में आता है।
हम्म।
और एक दो नहीं, कई राज्यों में, अलग अलग राज्यों में कृष्ण भक्त पाए जाते हैं।
हम्म।
आप सूरदास के पद पहले देख सुन पढ़ चुके हैं। मीरा राजस्थान से हैं तो चैतन्य महाप्रभु बंगाल से हैं, विद्यापति मिथिला से हैं, उड़ीसा से जयदेव आते हैं, चंडीदास आते हैं, नरसी मेहता गुजरात से आते हैं, तुकाराम महाराष्ट्र से, और ये सैयद इब्राहिम रसखान को हम पढ़ने जा रहे हैं।
जी।
तो रसखान के पहले पद से ही मैं शुरू करूं और मैं एक रोचक कहानी जो प्रचलन में है वो आपको बता देती हूँ पद शुरू करने से पहले। कहते हैं कि रसखान बहुत ही शौकीन मिजाज के थे और एक दिन वो जाकर के पान खाने गए दुकान पर।
हम्म।
तो पान वाले ने अपनी दुकान को थोड़ा पुताई सफाई करा रखी थी और देखा तो वहाँ पर एक चित्र कृष्ण का लगाया हुआ था। तो बच्चे का बाल कृष्ण लगे हुए, बहुत ही सुंदर लगा उनको।
हम्म।
पाँव में चप्पल नहीं थी, तो उन्होंने कहा कि अरे भाई, ये जिस बच्चे की फ़ोटो लगाई है इनके माँ बाप से कहिए कि इन्होंने चप्पल पहना दें अपने बच्चे को, बच्चे को चुभ जाएगा, इतना सुंदर बच्चा है।
हम्म।
तो उन्होंने वो नहीं बदला और उन्होंने कहा तुम ही पहना दो। तो वो ले आए अगले दिन चप्पलें और जब उसका अता पता नाम पूछा तो पान वाले ने तो बता दिया कि वो वृंदावन चले जाओ और श्याम नाम है इसका।
हम्म। जी।
और वहाँ चले गए तो वहाँ भी किसी से पूछा कि श्याम, तो उन्होंने कहा नहीं ये तो कन्हैया है और कन्हैया तो वहाँ बांके बिहारी मंदिर में चले जाओ।
हम्म। हाँ।
तो वहाँ चले गए तो पुजारी ने कहा कि नहीं नहीं आप तो नहीं जा सकते। तो वो बैठकर इंतज़ार कर रहे हैं कि प्रतीक्षा में हैं कि अगर ये कृष्ण भगवान है तो ज़रूर मुझे इनके दर्शन होंगे, और ऐसा कहते हैं कि दर्शन है और ऐसी कथाएं प्रचलन में है।
हम्म। जी।
कितना सत्य है ये भक्ति की बात है, लेकिन प्रचलन में है।
हम्म।
तो मैं पहला सवैया शुरू करती हूँ रेनू, हमारी स्क्रीन पे पहला सवैया है।
जी मैम। हम्म।
तो पहले तो बच्चों ये ये ब्रज भाषा में है और पहले इसका पाठ कीजिए, इसको पढ़ने की कोशिश कीजिए। मानुष हो तो वही रस खानी, बसो ब्रज गोकुल गांव के ग्वारन।
जो पशु हो तो कहाँ बस मेरो, चरौनित नंद की धेनु मझारन। पाहन हो तो वही गिरी को, जो कियो हरि छत्र पुरंदर धारन। जो खग हो तो बसेरो करो मिली, कालिंदी कूल कदम्ब की डारन। कृष्ण के प्रेम में, कृष्ण की भक्ति में इतने लिप्त हैं, इतने लिप्त हैं कि वो आ, कहते हैं कि अगर मुझे कोई पुनर्जन्म मिले और उस पुनर्जन्म में अगर मैं मनुष्य बनूं तो उसी ब्रज में जाके रहूं जहां गो उसी गोकुल गांव में जाके रहूं जहां गोकुल के गांव वाले ग्वाल वाले बसते हैं, ताकि मैं कृष्ण की भूमि पर रहूं।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म। जी। जी।
और जो पशु हो, अगर मैं पशु बन जाऊं तो कहाँ बस मेरो चरौनित नंद की धेनु मझारन, तो मैं नंद की गायों की तरह वहीं जाकर के वृंदावन में चरूं, उन्हीं गांवों के बीच में।
हम्म। हम्म।
पाहन हो, अगर पाहन माने पत्थर, अगर मैं पत्थर बन जाऊं मान लीजिए अगले जन्म में, तो फिर उसी पहाड़ का पत्थर बनूं जाके, तो वही गिरी, गिरी माने पर्वत, उसी पहाड़ उसी पर्वत का पत्थर पत्थर बनूं जिसे कृष्ण ने अपनी उंगली पर धारण किया था इंद्र का गर्व, इंद्र का घमंड तोड़ने के लिए।
तोड़ने के लिए।
हरि छत्र पुरंदर धारण, हरि माने कृष्ण, छत्र माने छाते की तरह, पुरंदर माने इंद्र, इंद्र का घमंड तोड़ने के लिए। ये एक अंतर कथा है बच्चों, आपको मालूम होगा कि इंद्र ने सोचा एक बार कि कृष्ण की बड़ी पूजा हो रही है ब्रज में, तो तो हमारी पूजा होनी चाहिए।
हम्म।
तो लोगों ने नहीं माना कि नहीं भाई हम तो कृष्ण को ही मानते हैं, वही सब कुछ है। तो इंद्र ने अपना प्रकोप दिखाया और प्रकोप दिखाते हुए इतनी बारिश की, इतनी बारिश की लगा कि जैसे कि अब तो सब कुछ डूब जाएगा। लेकिन फिर कृष्ण ने सबको बचाने के लिए गोवर्धन पर्वत अपनी उंगली पर उठाया और अभी दिवाली गुजर गई है और गोवर्धन पूजा अगले दिन होती है, तो उसमें भी आप जानते हैं कि गोवर्धन पूजा नामी करके है, तो इसीलिए लोग गाँव गाँव में गोबर से छोटी छोटी मूर्तियाँ बना के, घर गृहस्थी की चीज़ें बना के और फिर कृष्ण को याद करते हैं और पूजा करते हैं।
हम्म।
तो ये इंद्र इंद्र का घमंड तोड़ने के लिए कहा कि हमें पत्थर बनूँ तो उसी गोवर्धन पर्वत का पत्थर बनूँ जिसको कृष्ण ने धारण किया था, और जो खग हों, जो पक्षी बनूं तो मैं वही पक्षी बनूं जिसका बसेरा, जो खग हो तो बसेरो करो मिली कालिंदी कूल कदम्ब की डारन।
जी।
अब देखिए कितना सुंदर इसमें अनुप्रास है, कालिंदी कूल कदम्ब, का का का।
कूल कदम।
आप जानते हैं बच्चों, जब एक वर्ण एक से अधिक बार आता है तो वो कौन सा अलंकार होता है? अनुप्रास अलंकार होता है।
प्रास।
आप ये सुंदरता भी काव्य की देखिए कि किस तरह शब्दों को कवि पिरोता है। कालिंदी माने यमुना, कूल माने किनारा और कदम्ब की डारन माने कदम्ब के पेड़ की डाल पर जाकर बैठूं। क्यों क्यों कदम्ब की डाल पर बैठना चाहते हैं यमुना किनारे? ताकि वो उस पर बैठकर बांसुरी बजा सकें।
हम्म।
उसके नीचे कृष्ण बांसुरी बजाते हैं तो मैं वहीं आसपास, मतलब रसखान की जो कामना है कि मैं उसी ब्रजभूमि पर रहूं, वहीं कृष्ण के आसपास रहूं, तो हमें कृष्ण के आसपास ही रहना है।
हम्म। हम्म।
अगर मुझे पुनर्जन्म मिले तो ऐसी उनकी आकांक्षा है। तो आप ये देखिए कि रसखान की कितनी भक्ति है। दूसरे पद की तरफ बढ़ती हूँ। आप बच्चों समझ रहे हैं ये ब्रज भाषा में है, तो आप बहुत सुंदर तरीके से इसका पाठ कीजिए। मैं एक बार फिर पढ़ती हूँ, आप बिल्कुल समझिए। मानुष हो तो वही रस खानी, बसों ब्रज गोकुल गाँव के ग्वारन, जो पशु हो तो कहा बस मेरो, चरौनित नंद की धेनु मझारन। पाहन हो तो वही गिरी को, जो कियो हरि छत्र पुरंदर धारन। जो खग हो तो बसेरो करो मिली, कालिंदी कुल कदम्ब की डारन। बहुत सुंदर तरीके से इसका पाठ पढ़िए, आपको पूरी कविता समझ में आएगी। अब आप दूसरे पद की तरफ बढ़े।
जी।
या लकुटी अरु कामरिया, या लकुटी अरु कामरिया पर राज तिहूपुर को तजी डारो। कितनी भक्ति कि अगर मुझे ये लाठी जिसको पकड़कर कृष्ण जो है वो गाय चराने जाते थे ये मिल जाए, और उनका कंबल मिल जाए जिसको जंगल में ले जाया करते थे वन में गायों को चराने, अगर वो लाठी और वो कंबल मुझे मिल जाए तो उस पर तो मैं ती, तीनों लोकों का, तिहुपुर, तिहु माने तीन, पुर माने नगर होता है वैसे, तो तीनों लोकों का मैं राज, जो राज्य है, जो सुख वैभव है, वो उस पर त्याग सकता हूँ।
हम्म। हम्म। हम्म।
आठों सिद्धि नवो निधि के सुख नंद की गाय चराई बिसारो। और सिद्धि, आठ सिद्धियां होती हैं, आपके पास किताब में भी पीछे दी हुई हैं, जिसको तपस्वी लोग साधना करके प्राप्त करते हैं। अणिमा, महिमा, गरिमा, लघिमा, प्राप्ति, प्राकाम्य, ईशत्व, वशित्व, माने जो साधना करके सिद्धियां प्राप्त होती हैं और जो नौ निधियां हैं जो बहुत ही कीमती मानी जाती हैं, वो सब भी मैं इसके लिए भूल सकता हूँ अगर मुझे नंद की गाय चुराने चराने के लिए मिल जाए, तो अगर मुझे वो लाठी मिल जाए, वो कंबल मिल जाए और नंद की गायें मिल जाएं, तो क्या-क्या त्याग सकता हूँ मैं, सिद्धियाँ छोड़ सकता हूँ, सुख वैभव छोड़ सकता हूँ।
जी। जी। हम्म।
रसखान कबौ इन आखिन सौ, ब्रज के बन बाग तड़ाग निहारो। अपनी आंखों से ब्रज के वन, उपवन और तालाब, ब्रज के ही वन बाग और तालाब निहारना चाहते हैं, ऐसी रसखान की काम, कामना है। कौटिक एकल धौत के धाम, करील के कुंजन ऊपर वारो। और करोड़ों कोटिक ए कलधौत के धाम मतलब भवन, महल, जो सुनहले कलधौत के धाम मतलब सुनहले सोने चांदी के महल भी उसके ऊपर न्योछावर है।
हम्म।
किसके ऊपर? करील के कुंजन, जो करील के कांटे वाले जो जो कुंजो, जो कांटे वाले जो वृक्ष हैं उपवन में, उनके ऊपर उनके ऊपर सोने चांदी के महल भी न्योछावर हैं।
हम्म हम्म। जी।
अगर वो लाठी मिल जाए, वो जिसको लेकर कृष्ण जाते हैं, वो कंबल मिल जाए जिसको लेकर कृष्ण वन में जाते हैं, तो तीनों लोक का राज त्याग सकती हूँ, आठों सिद्धि नौ निधि छोड़ सकता हूँ अगर वो गायें चराने के मिल जाएं। और मैं इन आँखों से ब्रज के वन, बाग और तालाब देखना चाहता हूँ। कोटि के और कलधावत के धाम, करील करील के वृक्षों के ऊपर जो कांटे वाले हैं उनके ऊपर मैं करोड़ों सोने चांदी के महल भी न्योछावर करता हूँ।
हम्म हम्म।
इतना वो वो कृष्ण को ही प्रेम नहीं करते, कृष्ण की जो जो जन्मभूमि है, जो कृष्ण की भूमि है, ब्रजभूमि, ब्रजभूमि को प्रेम कर रहे हैं, उनकी लाठी को प्रेम कर रहे हैं, उनकी गायों को प्रेम कर रहे हैं, उनके कंबल को प्रेम कर रहे हैं।
जो उनसे जुड़ी जो भी चीज़ें हैं। हम्म।
और वैसे भी जिससे प्रेम होता है उसकी हर चीज़ से प्रेम होता है। ऐसी अद्भुत भक्ति यहाँ पर रसखान की है। मैं अगला पढ़ती हूँ। मोर पखा, मोर पखा सिर ऊपर राखियो, गुंज की माल गरे पहिरोंगी, ओढ़ पितंबर ले लकुटी, बन गोधन ग्वारनी संग फिरोंगी।
जी।
भावतो बोही मेरो रस खानी, सो कहे सब स्वांग करोंगी, या मुरली मुरलीधर की अधरान धरी अधरान धरोंगी। अब ये जो है ना रेणु, ये जो सवैया है, इसमें जो गोपियां हैं वो कृष्ण ही बन जाना चाहती हैं, कृष्ण के जैसा ही रूप धर लेना चाहती, इतना प्रेम है, उन्हीं के जैसा मोर पंख अपने सिर पे लगा लेना चाहती हैं।
हम्म। हम्म। अच्छा।
वो जो गुंज की माला होती है, एक लाल काले रंग की गुंज की मोती की माला होती है और लाल काला रंग, वो पहनने के लिए तैयार हैं।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
ओढ़ी पीताम्बर, मैं पीताम्बर माने पीला वस्त्र, पीला कपड़ा जो कृष्ण पहनते थे, लय लकुटी माने वही लकुटी जो अभी पहले आई थी, लाठी कृष्ण वाली, और बन गोधन ग्वारिन संग फिरूंगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब जब कृष्ण बन गई तो ग्वाल ग्वाल वालों के साथ फिरेंगी, ग्वालिनों के संग फिरेंगी।
हम्म।
भाव तो वो ही मेरो रस खानी, रसखान कह रहे हैं कि वो तो मुझे तो कृष्ण अच्छा लगता है, तो मैं जो कुछ भी कृष्ण करते हैं वो सब करूंगी।
हम्म।
या मुरली मुरलीधर की अधरान धरी अधरा ना धरूंगी, बस एक ही काम नहीं करूंगी, कृष्ण की जो मुरली है ना वो मैं अपने होठों से नहीं रखूंगी।
हम्म। हम्म। ओके।
अधरा माने होठ, वो मुरली होठों पे नहीं रखना चाहती क्योंकि वो उन्हें सौत लगती है।
होंठ। हम्म।
कृष्ण मुरली बजाते हैं, मुरली से प्रेम करते हैं, कृष्ण का हर सब कुछ धारण करने के लिए गोपियां तैयार हैं, लेकिन कृष्ण की मुरली अपने होठ पे नहीं रखेंगी।
हम्म। हम्म।
मोर पखा, मोर पंख लगाएंगी सिर के ऊपर, और गुंजों की माला गले में पहनेंगी।
हम्म।
गुंज की माला वो लाल काले मोतियों की माला जो वन में मिलते हैं मोती।
हम्म।
ओढ़ी पीताम्बर और पीला कपड़ा ओढ़ेंगी।
हम्म।
ले लकुटी वन गोधन ग्वारिन संग फिरोंगी, लाठी लेकर ग्वाल वालों के संग गायों को लेकर घूमेंगी। ले सबके लिए वो तैयार है। हम बिल्कुल कृष्ण जैसी हो जाना चाहती हैं, वैसे कपड़े पहन लेना चाहती हैं, कृष्ण का रूप धर लेना चाहती हैं। कह रही जो कुछ नाटक जो कुछ करना पड़ेगा वो सब करेंगी, लेकिन गोपियां कृष्ण की मुरली को अपने होठों पर रखने के लिए तैयार नहीं।
हम्म।
अब देखिए यहाँ पर अधरान धरी अधरा ना धरोंगी, होठों पर मुरली धरने के लिए तैयार नहीं है।
हम्म। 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 जी।
यमक अलंकार है यहाँ पर, अधरा न धरी अधरा ना धरोंगी।
मैम हम्म। यहाँ पर मैम मैं आपको बता दूं कि हमारे पास तकरीबन तीन से चार मिनट का समय और शेष है अपने सत्र के लिए। जी।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, एक ही पद हमारा एक ही सवैया बचा भी है, तो मैं इसको भी थोड़ा बता दूं।
हम्म हम्म। जी।
काननी दय अंगुरी रहिबो जबही मुरली धुनि मंद बजई है, मोहनी तानन सो रस खानी अटा चढ़ी गोधन गई हैं तो गई हैं, टेरी करो सिगरे ब्रज लोगनी कालही को कितनो समुझई हैं, मायरी वा मुख की मुस्कानी संभारी ना जई है ना जई है ना जई है। जब कोई बात को बहुत ही वजन देकर कहना होता है ना, तो फिर उसको कई बार, तीन बार कहा जाता है।
हम्म। हम्म।
तो कृष्ण की मुरली, भले ही इससे पहले सवैये में जब हमने पढ़ा तो ये था कि गोपियां कृष्ण की मुरली को नहीं होठों पर धारण करना चाहती हैं, उसे अपनी सौत समझती हैं, लेकिन यहाँ कह रही हैं कि कृष्ण की जो मुरली बजती है तो चाहे कान बंद कर लें, लेकिन वो मुरली तो इतनी मोहक है ना कि उसके पीछे पीछे दौड़ी चली जाएंगी।
हम्म। हम्म।
इतनी मोहक उसकी तान, छत पे चढ़ी जाएंगी। तो भले ही वो आ, आ, उसे कुछ और गीत सुनाएं, जो गांव के लोग हैं वो कुछ और गवाएं, लेकिन गोपियां तो फिर भी पूरे टेरी कहो सिगरे ब्रज लोगन, पूरे ब्रज के लोगों को बुला देंगी, क्योंकि कोई तो समझेगा मेरे हृदय का प्रेम। मायरी बा सुख की मुस्कान, वो जो सुख मुख की मुस्कान, वो जो कृष्ण का मुख है, कृष्ण का चेहरा है, वो जो मुस्कुराहट है और जो मेरा प्रेम है, मेरा जो चेहरे मुस्कान, वो तो समझ ही ना जाई है ना जाई है ना जाई, वो छुपाई नहीं छुप सकती। वो प्रेम, गोपियों का प्रेम, वो कृष्ण की सूरत, वो गोपियों के चेहरे पर प्रेम की मुस्कान, उसे ना जई है ना जई है ना जई है, वो उसे छुपा नहीं सकती। आप कुछ भी कर लीजिए, गोपियां अद्भुत प्रेम करती हैं कृष्ण से। कृष्ण, इससे पहले पद में आपने देखा कि कृष्ण का मोरपंख लगा लेना चाहती हैं, गुंजों की माला पहन लेना चाहती हैं, उनकी लकुटी धारण कर लेना चाहती हैं, माने लाठी पकड़ लेना चाहती हैं, गाय चरा लेना चाहती हैं, लेकिन मुरली नहीं धरना चाहती।
हम्म।
मगर मुरली की धुन जो है ना, उसकी दीवानी है।
जी।
और ये सब ब्रज भाषा में चल रहा है बच्चों, सवैया चल रहा है।
हम्म।
जी।
तेईस चौबीस वर्ण होते हैं, ये आपको मैंने बताया सवैये में, इसलिए सब सवैये आप गिन सकते हैं।
हम्म।
वर्ण माने अक्षर, हर पंक्ति में आपको चौबीस अक्षर मिलेंगे।
जी, तो ये तो बात हुई सवैयों की, और जिन्हें जैसे कि मैम ने आपको बताया बहुत ही अच्छे से तरीके से, संगीतात्मक और लयात्मक तरीके से कि इसे गाया भी जा सकता है।
बिल्कुल,
इसमें 24 अक्षर होते हैं जो गिने भी जा सकते हैं। और इसी के साथ हम मैम ये सत्र को यहीं पे इसको समाप्त करना चाहेंगे, क्योंकि समय हमें अनुमति नहीं दे रहा है कि हम इस सत्र को आगे बढ़ाएं। लेकिन कंचन मैम, आप स्टूडियो आए, आपने इतने अच्छे तरीके से, दिलचस्प तरीके से ये पूरा पाठ जो है और ये सवैये हमारे सभी बच्चों को, दर्शकों को तक पहुंचाए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद मैम।
धन्यवाद।
कि और मुझे पूरी उम्मीद है बच्चों कि आपको ये पूरा पाठ और सवैये आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आए होंगे, आपने इसका पूरा आनंद लिया होगा। अब से कुछ ही देर में हम आपके लिए एक और लाइव Interaction लेकर आएंगे जो कि साइंस के स्टूडेंट्स के लिए, नाइन्थ स्टैंडर्ड के स्टूडेंट्स के लिए है और हमारा शीर्षक रहेगा स्ट्रक्चर ऑफ द एटम। तो आप हमारे साथ बने रहें ई विद्या चैनल्स पर। और जाने से पहले एक बहुत ज़रूरी सूचना आप सभी के साथ हम साझा करना चाहेंगे NCERT की पाठ्यपुस्तकों से संबंधित। शैक्षणिक सत्र वर्ष 2023-24 के लिए NCERT की पाठ्यपुस्तकें देश भर में उपलब्ध हैं। आप ये पाठ्यपुस्तकें NCERT के बिक्री केंद्रों से जाकर ले सकते हैं, जो कि नई दिल्ली, अहमदाबाद, बंगलुरु, कोलकाता और गुवाहाटी में स्थित हैं। और ये पाठ्य, ये जो बिक्री केंद्र हैं, ये प्रातः साढ़े नौ बजे से शाम छः बजे तक कार्यरत रहेंगे पूरे सप्ताह, सभी सरकारी छुट्टियों के साथ साथ शनिवार और रविवार को भी। और यदि किन्हीं कारणों से आप यहाँ पे नहीं जा सकते हैं तो आप ऑनलाइन भी ऑर्डर कर सकते हैं। आपको जाना होगा हमारे वेबसाइट पर जो है N C E R T books dot N C E R T dot G O V dot I N और ये सभी पाठ्य पुस्तकें आपको आपके घर पर निःशुल्क डिलीवर की जाएंगी। इसके अलावा यदि आप इसका सॉफ्ट कॉपी चाहते हैं, यानी कि पीडीएफ वर्जन में डाउनलोड चाहते हैं, तो ये सुविधा भी उपलब्ध है। आप जा सकते हैं N C E R T Diksha e Pathshala website और हमारे मोबाइल ऐप पर। हम आपसे निवेदन करेंगे कि आप हमारी वेबसाइट www.ncert.nic.in पर विजिट ज़रूर करें ताकि आपको सभी ऑथराइज्ड वेंडर्स की डिटेल प्राप्त हो। इसी के साथ मैं रेणु भट्ट ले लेती हूँ आप सभी से अनुमति। नमस्कार।
नमस्कार।